Samsung अपनी galaxyM सीरीज़ के दो स्मार्टफोन्स तो पहले ही भारत में लॉन्च कर चुका है, जो कि galaxyM10 और M20 हैं, और अब galaxy M30 के बारे में भी लीक सामने आने लगे हैं। नमस्कार दोस्तों, डिजिट हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं आफरीन और आज हम Samsung के एक नए फ़ोन के बारे में बात करने जा रहे हैं। जी हाँ, बात कर रहे हैं हम galaxy M30 की, जो कि एक बजट और मिड रेंज में आने वाला स्मार्टफोन होगा। एक टिप्स्टर ने ट्विटर पर एक स्पेक्स शीट जारी की है, जिससे पता चलता है कि galaxyM30 किन स्पेक्स के साथ लॉन्च हो सकता है। वैसे तो इस फ़ोन के बारे में पहले भी कई लीक सामने आ चुके हैं, लेकिन अब जो स्पेक शीट सामने आई है ये काफ़ी हद तक उन स्पेक्स को सच्चा साबित करती है कि हाँ, ये फ़ोन उन्हीं स्पेक्स के साथ आने वाला है। तो चलिए अगर शुरू करूँ इन स्पेक्स के बारे में, तो सबसे पहले बताना चाहूँगी आपको कि इस स्मार्टफोन में आपको 6.3 इंच की एक HD डिस्प्ले मिलने वाली है, जिसका रिजोल्यूशन बाईस सौ बीस गुणा एक हज़ार अस्सी पिक्सल होगा। इसके अलावा अगर दूसरे स्पेक्स की बात की जाए तो galaxy M30 में भी आपको M20 की तरह ओक्टा कोर एक्सिनोस 7904 प्रोसेसर मिल सकता है, जो कि कंपनी का नया प्रोसेसर है, और इस स्मार्टफोन को कंपनी चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ पेश कर सकती है। यह भी कहा जा रहा है कि galaxy M30 की खासियत इसकी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी होगी। हालांकि अभी यह क्लियर नहीं हुआ है कि galaxy M20 की तरह यह फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करेगी या नहीं। इसके अलावा यह भी जानकारी सामने आ रही है कि स्मार्टफोन को ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ पेश किया जा सकता है और डिवाइस के फ्रंट पर एक 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा, जो कि एफ टू पॉइंट ज़ीरो अपर्चर के साथ आएगा। रियर कैमरा में आपको एक 13 मेगापिक्सल का सेंसर मिल सकता है, जिसका अपर्चर एफ वन पॉइंट नाइन होगा। बाकी के जो दो सेंसर होंगे वो 5 मेगापिक्सल के हो सकते हैं और दोनों का ही अपर्चर एफ टू पॉइंट टू हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि स्मार्टफोन को ट्रेंडिंग ग्रेडियंट डिजाइन भी दिया जाए, जैसा कि अभी हमने Redmi Note 7 में देखा है। यह फोन ग्रेडियंट ब्लू और ब्लैक कलर में लॉन्च किया जा सकता है। Samsung ने वैसे तो अभी galaxy M30 के बारे में कोई कंफर्मेशन नहीं दिया है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि कंपनी Redmi Note 7 और Note 7 Pro के लॉन्च का इंतजार कर रही हो। अब ये जानकारी कितनी सही होती है ये तो हमें स्मार्टफोन के लॉन्च के बाद ही पता चलेगा कि M30 किन स्पेक्स के साथ लॉन्च होगा। लेकिन इस तरह के और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।